सद्गुरु जी तो वो क्या है? ठीक है तो हम सभी के लिए हम अपनी जिन्दगी कैसे जीएं? जिन्दगी जीने का सबसे बड़ी हा तरीका क्या है? हमें सीधी सीधी और सरल भाशा में बताईए इतना करो और तुम उस दिशा में बढ़ने लगोगे जहां तुम्हें आनन्द मिलेगा, खुशी मिलेगी, जागरुकता मिलेगी और तुम्हें अच्छा conscious जीवन जीने लगोगे अगर आप ध्यान दें अगर हर कोई थोड़ी सी कोशिश भी कर ले हर कोई थोड़ा सा वक्त निकाले जीवन के इस हिस्से के लिए आपके परिवार के लिए नहीं, आपके करियर के लिए नहीं नहीं किसी और चीज़ के लिए सिर्फ जीवन के इस हिस्से के लिए इसे थोड़ा समय तो दीजिए क्योंकि ये आपकी जिन्दगी में जीवन का सबसे अहम हिस्सा है, है ना? हाँ या ना? अगर आपको किसी से प्यार हो, फिर भी ये जीवन का सबसे ज़्यादा अहम हिस्सा है, है ना? तो इस पर थोड़ा ध्यान दीजिए, ये कैसे होता है? हम इसको हलके में क्यों लेते हैं? मेरा विश्वास कीजिए, आप हमेशा के लिए जिन्दा नहीं रहने वाले ऐसा मैं चाहता नहीं हूँ, लेकिन आपको पता होना चाहिए, कि आज राज जितने भी लोग सोने जाएंगे, उन में से एक लाख से ज्यादा लोग कल सुभा जागेंगे ही नहीं और कल, अगर आप और मैं कल सुभा जाग जाते हैं, तो क्या ये कमाल की बात नहीं है? और कई लाख लोगों के लिए, कोई ऐसा व्यक्ति जो उनको प्रिय था, वो जागा नहीं, तो अपने आस पास के उन पांच-छे लोगों को चेक कीजिए, वो सबी जाग गए, वाव, ये एक शांदार दिन है, आप जाग गए, और वो लोग जो आपके लिए खास हैं, वो जाग गए, क्या ये एक शांदार दिन नहीं है, आपको ऐसा नहीं लगता, क्योंकि दिक्कत सिर्फ ये है, कि आप इस भ्रम में जी रहे हैं, कि आप अप अमर हैं, आप असल में नहीं सोचते कि आप अमर हैं, लेकिन आप अपनी नश्वरता के प्रतीज जागूरूग न लगता है कि आप अमर हैं, है न? दिन में कितने पलों में आप जागरूक रहते हैं कि आप नश्वर हैं? अगर आप जागरूक रहते तो क्या आपके पास शिकायतें करने का समय होता? किसी के साथ लड़ने का समय होता? अपनी जिंदगी के साथ बेकार के काम करने का समय होता? अगर आपको पता होता, अगर आप जागरूख होते कि आप नश्वर हैं तो उसके सिवाए आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे जो आपके और आपके आसपास के लोगों के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है अगर आप बस ये एक चीज करें, बस खुद को याद दिलाइए ये मत सोचिए कि ये बुरी चीज है, मौत कोई बुरी चीज नहीं है यही वो चीज है जिसने जीवन को मूलेवान बनाया है अगर आप हमेशा के लिए होते तो आपको सेहना नामुम्किन होता क्या आमें खुशी नहीं है कि हर कोई एक दिन मरता है अगर आप बस इस एक चीज के बारे में जागरूक रहें हर समय आप जागरूक रहें कि मेरी भी मौत होगी ये नहीं कि मैं आज मर जाऊंगा, चाहत वो नहीं है हम जितना हो सके उतना जीना चाते हैं लेकिन आप जानते हैं कि एक दिन मैं मर जाऊंगा अगर आप बस इस एक चीज के प्रती जागरूक रहें तो आप खुद बख़ुद आध्यात्मिक बन जाएंगे हर दिन हर पल अगर आप खुद को याद दिलाएं कि ये छोटा सा जीवन है मैं नश्वर हूँ एक दिन मैं मर जाऊंगा सिर्फ दो दिन के लिए ऐसा करके देखिए आप अपने अंदर एक बहुती शांदार चीज बन जाएंगे बस इतना ही ये तो बहुत ही सुन्दर था बस इतने से की ज़रूरत है अगर आप जीवन का मूल ले जानना चाहते हैं तो बस इतना जान लीजे कि एक थोड़े से समय की घटना है